What is up, what is up guys, welcome to the channel. Uh, यहाँ पे मार्केट ने एक डंप लिया है, तो this is an update video on that. Uh, यहाँ अगर हम ओवरऑल पूरी की पूरी मार्केट देखें तो हमें ऑल्ट कॉइन जो है 20 से 25% के ऊपर तक यहाँ पे गिरते नजर आए। And this is major alts की मैं यहाँ पे गाइस बात कर रहा हूँ। अगर मैं हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड वाली रेंज में जाऊँ तो वहाँ पे हमें और भी जो है खूनों खून जो है देखने को मिल रहा है। एंड ये सब के पीछे क्या है? ये सब के पीछे है यहाँ पे बिटकॉइन ने एक बहुत बड़ा डंप लिया है और बिटकॉइन ने यहाँ फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स का जो एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट था। ऑफकोर्स यहाँ पे important support around fifty two thousand level भी था, बट वो तो ऐसे ही फट से क्लियर कर दिया उसने। बट फिफ्टी थाउजेंड मैंने जैसा कि आपको बताया था एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी है बहुत बड़ा। uh, बाकी सब टेक्निकल लेवल से तो अलग ही सिचुएशन है, टेक्निकल के लिए तो और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं uh, जो अच्छा टीए करते हैं, आप ज़रूर उनको चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ बिटकॉइन ने एक बड़ा डंप लिया है, इथीरियम भी जो है हमें चार हज़ार डॉलर के नीचे अभी यहाँ पे मिल रहा है। गिवन कि यहाँ इथीरियम ने काफ़ी बड़ा पंप लिया था पिछले कुछ दिनों में, तो इसकी वजह से यहाँ पे जो पूरी की पूरी मार्केट है वो इन दोनों चीज़ों के साथ एंड स्पेशली बिटकॉइन के साथ यहाँ पे ड्रैग हो गई है काफ़ी ज़्यादा। हालांकि डोमिनेंस की अगर बात करें तो this should not have happened, but यहाँ ऑफकोर्स बिटकॉइन गिरा तो पूरी की पूरी मार्केट जो है साथ में यहाँ गिरेगी। Now but with that being said guys, आप अगर नोटिस करो तो यहाँ पे आप देखो एवलांच वगैरह हो गया, ये सारे एक अच्छे बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ में आ, आ जाते हैं। एवलांच जो है नाइनटीन परसेंट डाउन है अगर हम हफ्ते की बात करें यहाँ, राइट। अगर हम बात करें और कॉइन्स की तो पॉलीगॉन देख लो, पॉलीगॉन बड़ी मुश्किल से यहाँ पे टू पॉइंट थ्री पहुँचा था कल and it is back now, minus six percent चल रहा है महीने के हिसाब से। लाइट कॉइन, यूनिस्वॉप, यूनिस्वॉप तो थर्टी एट परसेंट डाउन चल रहा है मंथ के हिसाब से। सो वेरी uh, यहाँ पे एक अच्छा बड़ा पुल बैक देखने को मिला है हमें। चेनलिंक जो है अंडर ट्वेंटी डॉलर चला गया यहाँ। तो अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी ओपन हो रही हैं in my opinion, and opportunities के टाइम पे हम definitely we should stay ready. And मैं इसलिए बोलता हूँ हमेशा कि यहाँ पे जब प्रॉफिट हो रहा है तब प्लीज़ अपना जो है प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी थोड़ी करके करते रहो, सो that आपके पास कैश हो ऐसे डिप्स के बारे में, क्योंकि ये डिप कब आएगा कैसे आएगा किसी को यहाँ पता नहीं होता। नाउ अगर गाइस हम बात करें यहाँ प्रीवियस जो आपके सपोर्ट लेवल्स थे उन सपोर्ट लेवल्स की, तो देखो यहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा डंप आया है। तो ये डंप के बाद ऐसा ज़रूर हो सकता है कि जो पुराने एकदम पुराने इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स थे वो कितना स्टे कर सकते हैं या नहीं करते वो हमें देखना पड़ेगा। अराउंड फोर्टी एट थाउजेंड एक और सपोर्ट लेवल है, बट हमारे बैठे बैठे यहाँ पे सौ डॉलर और नीचे चला गया। तो अराउंड फोर्टी फोर्टी एट थाउजेंड की रेंज में जो है आप अगर फोर्टी सेवन से फोर्टी एट थाउजेंड की रेंज में एक सपोर्ट लेवल बनता है यहाँ, विच बिटकॉइन शुड होल्ड. अगर वो होल्ड नहीं करता है तो यहाँ पे हमें और बड़ा जो है डंप देखने को मिल सकता है। But with that being said, again जैसा कि हमेशा मैं बोलता हूँ आप लोगों को, दो चीज़ें यहाँ हम जाते हैं एक्सचेंज में, तो मैं आप लोगों के साथ ही यहाँ डिप बाय करने वाला हूँ, बट मेरे पास डिप बाय का पैसा है क्योंकि मैंने यहाँ प्रॉफिट बुकिंग की है। तो ईथ में लेट्स बिकॉज अभी मार्केट जो है ओवरऑल काफ़ी अब बेरिश टर्न ले रही है, तो मैं यहाँ पे अभी सौ सौ डॉलर बाय करना चाहता हूँ। तो सौ डॉलर की जगह मैं यहाँ पचास ईथ नहीं भाई, पचास यू एस डी टी, तो पचास पचास करके मैं यहाँ पे स्वैप करूँगा। Again price is moving so fast कि मेरा वो ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट नहीं हुआ। लेट मी रिफ्रेश। मैं इंस्टेंट बाय सेल में कर रहा हूँ, प्रो ट्रेडिंग में नहीं कर रहा हूँ, या रादर इंस्टेंट स्वैप में कर रहा हूँ यहाँ। लेट्स सी लेट्स सी तो इसको खुलने देते हैं और यहाँ बात करते हैं। I have U S D T, I want ETH, तो पचास हम यहाँ खरीदेंगे। What the hell? Uh, let's do this. Let's go get into pro trading, ठीक है। ETH ETH USDT में हम यहाँ जो है आ, लेना चाहते हैं, right. I I just go on market में अभी कोई आ, अभी मैं लिमिट पे नहीं जा रहा हूँ। I just want to buy very simply. तो मोस्ट प्रॉब्ली मेरा ये जो बाय ऑर्डर है, market order created. Let's also look at यहाँ बीटीसी। तो मैंने क्यों यहाँ पे मैं सौ डॉलर का बुक करना खरीदना चाहता था, तो मैंने क्यों पचास पचास डॉलर का लेने की बात की है, क्योंकि अभी यहाँ मार्केट अगर और गिरती है तो मैं और पचास डॉलर का यहाँ पे लेके जो है इसको एवरेज कर सकता हूँ। तो पचास डॉलर का बिटकॉइन, पचास डॉलर का इथीरियम मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। तो ये ऑफकोर्स एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन जाती है यहाँ पे। अगर आपने मेटावर्स प्लेज, क्योंकि मेटावर्स ट्रेंड में है, तो मेटावर्स प्लेज अगर मिस कर दिए थे तो वहाँ अपॉर्चुनिटी बन सकती है। अगर आप देखो यहाँ पे सैंड जो है फाइव डॉलर्स पे है, इंजन है, माना है, तो यहाँ आपके लिए हो सकता है कि थोड़ी सी बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ जो है यहाँ क्रिएट हो रही हों। I think Mana at at three dollars भी अगर देखें, हालांकि it is still high but I think it is doable. तो यहाँ पे हम पच्चीस तीस डॉलर का माना भी जो है मैं ऐड uh, कर सकता हूँ। So definitely it is something that we can look at. But moving on guys, यहाँ माना uh, भी एक काम कर लेते हैं अपन, माना भी यहाँ बैठे बैठे थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं। ती, तीन डॉलर पे चल रहा है, so let me add Mana at. तो अभी ऐसा ही होगा, अभी थोड़ा सा बिकॉज इतना बड़ा डंप है, एक्सचेंजेस पे एक्टिविटी बढ़ गई है, तो थोड़ा रिफ्रेश वगैरह ज़्यादा होगा, बट मोस्टली एग्जीक्यूट हो जाते हैं एटलीस्ट फ्रॉम माई एक्सपीरियंस. अगर आप ठीक ठाक एक्सचेंज यूज़ कर रहे हो, ठीक ठाक प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हो, तो ज़्यादा इश्यूज़ यहाँ पे नहीं आते हैं। uh, माना मेरी पोजीशन आप देख सकते हो यहाँ पे ऑलमोस्ट एम्प्टी थी। So Mana I am taking. Moving on to guys a project that I am tracking. इनका कोई अभी लॉन्च वॉन्च हुआ नहीं है, अभी होना है लॉन्च, एंड एक बड़े सेंट्रलाइज एक्सचेंज कुकॉइन पे आने का चांस है, यहाँ पे लॉन्च होना है इनका। uh, इनका जो डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज लॉन्च है वो भी आना है। तो अभी अगर आप ये प्रोजेक्ट है, इसका है आर्कर नाम है, play Arker dot com is the website. इसको मैं नीचे जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। They are the sponsors of this video as well. यहाँ पे इनके साथ जो है स्पेसिफिकली एंड्रोमीडा देख लो, नेक्सो देख लो, ये सारे लोग जो हैं यहाँ uh, जो है ऑन बोर्ड हैं। इजरायली ब्लॉकचेन एसोसिएशन भी यहाँ पे ऑन है, विच इज़ ग्रेट. एक नया नाम हमको यहाँ पे देखने को मिला है। uh, यहाँ अगर हम बात करें इनका Twitter भी अच्छा कम्युनिटी इनका डेवलप हो रहा है, सो मैं Twitter ट्रैक कर रहा हूँ इनका पर्सनली, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। ओम सिटी नाम का ये प्लान बना रहे हैं जिनका नाम इन्होंने रखा है लेजेंड ऑफ ओम, तो ओम सिटी में लेजेंड होगा, ओम सिटी की कहानियाँ। यहाँ पे अगर बात की जाए इनके गाइज वाइट पेपर की, तो आप इनके वेबसाइट से जो है इनका वाइट पेपर एक्सेस कर सकते हो। वाइट पेपर में आपको सारा इन्फो मिलेगा, बट एज ऑलवेज गाइज दो चीज़ें मैंने भी मेरे साइड से चेक की हैं। ऑफकोर्स यहाँ पे कुछ main stream investors on board हैं, तो इनका जो केवाईसी वाला पार्ट है that is done, but I made sure कि इनकी टीम की फ़ोटोज़ एंड वो सारी चीज़ें public हैं, वो अपना आपको फंडा बताइए, तो वो सब यहाँ पे दे रखा है। उसके अलावा हम जो है टोकनॉमिक्स की बात कर लेते हैं। टोकनॉमिक्स में एक मिनट लगा के आपको फिर वापस आते हैं मार्केट अपडेट में। टोकन का टोटल सप्लाई गाइस ये दो बिलियन रखने वाले हैं। लिस्टिंग प्राइस इसका जो होगा पॉइंट जीरो वन डॉलर्स का लिस्टिंग प्राइस रख रहे हैं। एंड सर्कुलेटिंग सप्लाई जो है ओनली 27.3 मिलियन यहाँ पे रखी जाएगी। तो आईडीओ को यहाँ पे बेसिकली जो है 1.1% दे रहे हैं। बट हर चीज़ में देखो आईडीओ हो गया, सीड सेल हो गया, प्राइवेट सेल हो गया, और टीम के भी जो हो गए, एडवाइजरी भी हो गए, उसका आप देखो यहाँ पे ना लॉक है, तो लिस्ट होने पे सिर्फ पाँच परसेंट अनलॉक होगा, उसके बाद अठारह महीने लगेंगे अनलॉक होने में। तो कोई बंदा जो है, एक बंदा मिलके या दो लोग मिलके जो है दस परसेंट सप्लाई है, दस परसेंट की सप्लाई आप पे डंप नहीं कर सकते, क्योंकि इनका पाँच ही परसेंट, दस परसेंट का पाँच परसेंट अनलॉक होगा, उसके बाद एक महीना कुछ भी अनलॉक नहीं होगा, उसके बाद अठारह महीने थोड़ा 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 करके ये जो है अनलॉक होगा। यहाँ अप्रॉक्सीमेटली आप पकड़ लो पाँच छः परसेंट के आसपास पर मंथ अनलॉक होगा। सेम सीड सेल का है, इनके टीम के भी जो टोकन्स है वो भी क्या है, लॉन्च होने के छः महीने के बाद सत्ताईस महीने में टीम के पंद्रह परसेंट अनलॉक होंगे। सोचो सत्ताईस महीने लगे। तो I like this tokenomics, I think इसको यूजर्स और मार्केट में डंप ना क्रिएट हो फालतू का, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये वाला टोकनॉमिक्स बनाएगा। I am definitely liking this कि छः महीना लॉन्च होने का छः महीना तो कुछ भी टीम को टोकन एक्सेस नहीं करने को मिलेगा, उसके बाद सत्ताईस महीने इनको पूरे इनके टोकन साथ में आएंगे। तो आई लाइक दैट पर्सनली. एक इनके अगर इकोनॉमिक्स की बात की जाए तो यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे इन्होंने बताया कि ये किसके लिए क्या छोड़ेंगे। पंद्रह परसेंट स्टेकिंग के लिए छोड़ रहे हैं, प्ले टू अर्न के लिए यहाँ पे two twenty four point three five छोड़ रहे हैं यूजर्स के लिए। तो वो सारा इन्होंने यहाँ पे जो है मेंशन कर रखा है। इनका जो, जो इनका इन्फ्लेशन का सप्लाई है वो कैसा बढ़ेगा वो सब इन्होंने यहाँ बता रखा है, तो ताकि लोग रेडी रहें कि अप्रॉक्सीमेटली किस महीने के आसपास यहाँ पे सप्लाई बढ़ सकती है, कितना टाइम यहाँ पे सप्लाई जो है मार्केट में बढ़ सकती है, तो प्राइस में हमें थोड़ा सा अकॉर्डिंगली सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। ये सब इन्होंने यहाँ पब्लिकली बता दिया है, विच आई रियली लाइक. तो इससे यूजर्स जो है तैयार रह सकते हैं कि कब क्या होने वाला है। तो इनकी लिस्टिंग एज आई सेड यहाँ आने का प्लान है, तो वो आप जो है प्ले आर्कर डॉट कॉम पे जो चेकआउट कर सकते हो। नाउ.
Moving back to the guys market update, एक फटाफट रिफ्रेश मार लेते हैं before I wrap this video off कि बिटकॉइन का प्राइस जो है अभी कहाँ चल रहा है। अभी हम देख रहे हैं यहाँ बिटकॉइन ने फोर्टी ऊ सो यहाँ एक बड़ा और हज़ार डॉलर का यहाँ डंप आया, तो we are looking at a big big liquidation apparently, most probably यहाँ पे हम एक बड़ी लिक्विडेशन देख रहे हैं। तो यहाँ सिचुएशन अभी हमें देखनी पड़ेगी कि क्या हम ये लेवल जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया forty seven forty eight thousand वाला जो रेंज है that is a good support, क्या ये होल्ड कर पाते हैं या नहीं, बिकॉज अगर ये नहीं होल्ड कर पाते then we are at that forty three forty two thousand level. And again इसमें ऑफ कोर्स आपको पता ही है काफ़ी सारे जो हैं एक्सपीरियंस टीए वाले लोग हैं वो आपको बेटर यहाँ पे एग्जैक्ट टीए जो इसका है दे पाएंगे। But I am definitely personally अगर देखा जाए तो देखो माना सैंड वगैरह आपको पता ही है, अभी मैंने जस्ट बोला I am looking at all of this as as a buying opportunity personally, because मैं यहाँ पे लॉन्ग टर्म प्ले कर रहा हूँ। तो अगर मुझे कोई लगता है कि दो साल तीन साल कोई चीज़ ज़िंदा रहने वाली है तो उसमें I can dollar cost average personally. So that's it guys, ये था क्विक अपडेट। तो बाकी अपना जो है आपको प्रॉफिट कहीं मिलता है तो प्लीज़ प्रॉफिट बुक करते रहिए रेगुलरली, एंड ऐसे dumps do provide a lot of opportunity, but let's see कि यहाँ पे क्या रीज़न निकल के आता है। एक्चुअली मैं भी न्यूज़ यहाँ कवर अप नहीं कर पाया हूँ कि एग्जैक्टली रीज़न क्या है डंप का, तो वी विल सी कि ये डंप का रीज़न क्या है। हमें शाम तक थोड़ी सी न्यूज़ मिली जाएगी तो उसको मैं अपडेट उसके उसके ऊपर आप लोगों के लिए जो है बना दूंगा गाइस। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। एज ऑलवेज अगर अच्छा लगा गाइस तो लाइक बटन पे मुक्का मार के सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा guys. This is Shivam signing off, मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय।